Hello guys, welcome back to my YouTube channel. मैं हूं shikha। कैसे हो आप सब लोग? तो आज मैं आपके लिए एक और न्यू diy लेकर आई हूँ। ये एक budget friendly diy तो है ही, जो आपके पैसे को बचाएगा और इससे कम मेहनत में आप अपने घर को भी अच्छी तरह से डेकोरेट कर सकते हैं। मैं हमेशा कोशिश करती रहती हूँ कि मैं कुछ ऐसे DIYs लेकर आऊँ जो budget friendly हो। आइए video को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा। और हाँ, अगर मेरा video पसंद आए तो video को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। तो चलिए अब video को स्टार्ट करते हैं।
या मैंने एक cardboard का पीस लिया है और उसके ऊपर की लेयर मैं उतार रही हूँ। इससे हमें एक टेक्सचर वाला cardboard मिल जाएगा। अगर आपका पेपर इजीली नहीं उतर रहा है तो आप एक वेट क्लॉथ लेंगे और उससे डैप डैप करेंगे तो ये इजीली निकल आएगा। अब हम इस cardboard के चार पीसेस करेंगे। हम इसी टेक्सचर वाले cardboard से आज अपना क्राफ्ट बनाएंगे। अब सबसे पहले मैं फर्स्ट वाले cardboard को ब्लू कलर से कलर करूंगी। आप अपने अकॉर्डिंग इसमें कोई भी कलर चूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ ओनली दो कलर ही यूज़ किए हैं, आप चाहे तो दो से ज़्यादा कलर भी यूज़ कर सकते हैं। अब हमारे चारों cardboard पेंट होने के बाद मैं इसे ओवल शेप में कट कर लूँगी। आप चाहे तो इसमें सर्कल या और भी कोई शेप दे सकते हैं। बोर्ड कंप्लीट होने के बाद मैं स्वीट का एक बॉक्स लूँगी और उसे ओपन कर कर उसके अंदर सर्कल्स बनाऊँगी। बेसिकली मैं एक wall décor बना रही हूँ, जो कि आप अपनी प्लेन वॉल पर लगाएंगे तो वो दिखने में बहुत ही सुंदर लगेगा। अब हमने इक्वल साइज़ के थ्री सर्कल्स कट कर लिए हैं। अब मैं इसे पेंट करूँगी और ड्राई होने के लिए छोड़ दूँगी। क्योंकि ये बहुत ही थिन लेयर है तो इसके पीछे मैं cardboard का एक पीस लगाऊंगी और उसके बाद जो ब्लू वाले cardboard हमने कट किए थे ना, मैं उसके ऊपर इसे पेस्ट कर दूंगी और इसके बैक साइड में एक और पेपर लगा दूंगी ताकि ये टिका रहे। अब हमने जो दो हाफ सर्कल कट किए थे ना, उसके ऊपर भी मैं दोनों सर्कल्स लगा दूंगी। बस इस तरह से हमारा ये wall décor रेडी है। तो अब देखिए इसका फाइनल लुक।
मेरे नेक्स्ट DIY में मैंने एक थिक पेपर लिया है और एक कॉफ़ी का पाउच लिया है। इसमें से मैं कॉफ़ी निकाल लूँगी और उसमें थोड़ा सा वाटर मिक्स कर लूँगी। अब इसी से इसके ऊपर हम कलर करेंगे। क्योंकि मुझे हल्का सा डार्क और लाइट कॉफ़ी शेड चाहिए था तो मुझे लगा ये चीज़ इसके लिए परफेक्ट होगी, इसीलिए मैंने कॉफ़ी पाउडर का यूज़ किया। इसके बाद मैं इस पर स्किन कलर कर रही हूँ ताकि वो थोड़ा सा लाइट डार्क दिखे। अब हम इस कार्ड पर लगाने के लिए कुछ पेपर स्ट्रिप्स कट कर लेंगे और इस तरह की ट्रायंगल शेप भी कट कर लेंगे। अब मैंने कटर लिया है जिससे मैंने ये स्टार कट किए हैं। ये आपको मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाएगा और आप चाहे तो इसे ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अब जो हमने दोनों स्ट्रिप्स कट की थी ना, उसे हमने यहाँ पेस्ट कर दी है और उसके ऊपर मैं यहाँ पर स्टार लगा रही हूँ। आप अपने क्रिएटिविटी के अकॉर्डिंग और कुछ भी इसमें चेंजेस कर सकते हैं। मैंने यहाँ सिर्फ आपको एक आइडिया दिया है कि आप वेस्टेज चीज़ों से किस तरह से ब्यूटीफुल सा कार्ड बना सकते हैं। अब मैंने यहाँ पतला थ्रेड लिया है और इसके ऊपर मैं ये ट्रायंगल्स को पेस्ट करूँगी। आप इसकी जगह और भी कोई शेप यूज़ कर सकते हैं, बट मुझे ये बर्थडे कार्ड जैसा बनाना था, इसके लिए मैंने ये शेप यूज़ किया। मैंने एक cardboard पे आउल का शेप बना दिया है और उसे कट कर लिया है। ये मैंने आउल के ईयर्स बनाए हैं। यहाँ मैंने सेम टेक्सचर वाला cardboard यूज़ किया है। आप इस तरह का कार्ड बनाकर अपने फ्रेंड्स को भी गिफ्ट कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप इसे बर्थडे पर ही गिफ्ट करें, अभी फ्रेंडशिप डे भी आने वाला है तो आप उस पर भी अपने फ्रेंड्स को इस तरह का यूनिक कार्ड गिफ्ट कर सकते हैं। बिलीव मी गाइस, इस तरह का हैंडमेड कार्ड आपके फ्रेंड्स को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो इस तरह से मैंने इसका आइज़ और नोज़ पहले ही कट करके रख लिया था, तो मैं अब इनको यहाँ पर पेस्ट कर रही हूँ। आप चाहें तो इस कार्ड को ऐसे भी रख सकते हैं और आप चाहें तो आउल में कलर भी कर सकते हैं, जैसे मैं यहाँ पर कर रही हूँ। बस आपको एक बात का ध्यान रखना है कि अगर आपको आउल में कलर करना है तो आप इसे पहले ही कलर करके बाद में पेस्ट कीजिएगा। तो कलर कंप्लीट होने के बाद फिर से मैंने इसकी आईज़ नोज़ पेस्ट कर दी है और नीचे की साइड में एक क्यूट सा हार्ट लगा दिया है। तो देखिए, लग रहा है ना मार्केट जैसा कार्ड। मेरे थर्ड DIY में अगेन मैंने टेक्सचर वाला cardboard लिया है और ईयरबड का एक बॉक्स लिया है जिसके ऊपर मैं इसे लगाने वाली हूँ। एक्चुअली ये बॉक्स मेरे पास ऐसे ही रखा हुआ था तो मैंने सोचा आज मैं इसी का यूज़ कर लेती हूँ। अब मैं इसके अंदर वाली साइड को भी cardboard से कवर कर दूँगी। मैंने इसकी बोथ साइड पर cardboard नहीं लगाया है, आप चाहे तो लगा सकते हैं। अब हम cardboard की दो स्ट्रिप्स लेंगे और उसे बॉक्स के साइड में पेस्ट कर देंगे।
क्योंकि मैं इसे बेल्ट की तरह लुक देना चाह रही थी, इसलिए यहाँ मैंने प्लेन cardboard का यूज़ किया है। अब अगेन हम एक cardboard लेंगे और उस पर एक सर्कल बना देंगे और उसे कट कर लेंगे। ये जो सर्कल मैंने कट किया है ना, उसे हम बॉक्स के मिड में पेस्ट कर देंगे। अब यहाँ मैंने एक silicon mould लिया है, ये मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया था। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। इसमें मैं glue gun फिल कर रही हूँ। आप चाहे तो इसमें क्ले भी फिल कर सकते हैं और ड्राई होने के बाद इसे निकाल दीजिएगा। देखिए, वाओ, इसमें सेम टेक्सचर निकल कर आया है। ये मेरे पास काफ़ी टाइम से रखा हुआ था, पर मैंने इसे आज यूज़ किया। अब glue gun से ही मैंने ये चार डॉट बना दिए हैं, जिन्हें मैं चारों साइड में लगा दूँगी। अब सर्कल के चारों साइड में मैं ये हुक लगा रही हूँ। जब कभी भी हम किसी नेकलेस को या चेन को अटैच करते हैं ना, तो उसमें ये हुक का यूज़ होता है, तो वही हुक मैंने आज यहाँ पर लगाया है। ये आपको मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाएगा। मैंने यहाँ जो जो भी आइटम यूज़ किया है ना, मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अब यहाँ पर मैंने पूरे बॉक्स को black कलर से कवर कर दिया है। अब जो मैंने हुक्स लगाए थे उनके ऊपर मैं कुछ डिफरेंट डिफरेंट कलर के डायमंड्स लगा रही हूँ। अब मैं एक स्पंज लूँगी और पर्ल मेटेलिक कलर लूँगी। अब मैं स्पंज में थोड़ा सा कलर लेकर उसे बॉक्स के ऊपर लगाऊंगी। ध्यान रखिएगा कि आप कलर थोड़ा ही लें और उसे डैप डैप कर कर इस पर लगाएं। और अगर एक्स्ट्रा कलर आ भी जाता है तो उसे स्पंज के बैक साइड से रिमूव कर लें। इस तरह से मेटेलिक कलर से मैं पूरे बॉक्स को कवर कर लूँगी। तो ये देखिए, ये मेरा ऑलमोस्ट रेडी है, पर मुझे इसके बीच में थोड़ा खाली सा लग रहा था, तो मैंने अगेन glue gun लेकर उसे मोल्ड में डालकर इस तरह का स्टेंसिल निकाल लिया और उसे मिड में पेस्ट कर दिया। अब मैं फिर से उस पर black कलर कर कर उस पर गोल्डन कलर स्प्रेड कर दूंगी। तो देखिए, लग रहा है ना कितना प्यारा। कौन कहता है कि आपने इसे मार्केट से परचेज़ नहीं कर कर घर पर बनाया है। आप इसे मल्टीपर्पज़ की तरह यूज़ कर सकते हैं। और अब देखिए इसका फाइनल लुक। मेरे लास्ट DIY में मैंने रसगुल्ले का एक टिन लिया है और उस पर मैं black कलर कर रही हूँ। आप चाहे तो डैपर की हेल्प से डैप डैप कर कर भी इस पर कलर कर सकते हैं। चूँकि आज का पूरा वीडियो मैंने टेक्सचर वाले cardboard से ही किया है, तो इस पर भी मैं टेक्सचर वाला cardboard ही यूज़ करूँगी। इस cardboard को मैंने हाफ कर कर इस टिन के ऊपर पेस्ट कर दिया है और अब इसे black कलर से कवर कर रही हूँ। आप चाहे तो पूरे टिन को भी इस cardboard से कवर कर सकते हैं।
अब मैं सेम स्पंज लेकर उसके अंदर गोल्डन कलर लेकर उस पर स्प्रेड करूँगी। इस बार मैंने मेटेलिक की जगह गोल्डन कलर का यूज़ किया है। इसमें जो एक्स्ट्रा कलर लगा हुआ था वो सारा मैंने रिमूव कर दिया। अब मैं इसे डेकोरेट करूँगी। डेकोरेट करने के लिए मैंने यहाँ पर एक नेट लिया है और एक फ्लावर लिया है। अब इस नेट को मैं फोल्ड कर कर इसके ऊपर लगा दूँगी और इसके जस्ट ऊपर मैं फ्लावर लगा दूँगी। आप इसे अपने अकॉर्डिंग कैसे भी डेकोरेट कर सकते हैं। तो देर किस बात की, कीजिए अपनी क्रिएटिविटी का यूज़ और कुछ अच्छा सा बनाइए। देखा आपने, एक सिंपल से cardboard से हम कितने अच्छे अच्छे DIYs बना सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक till then take care, bye bye.